हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? PASIPHAE जो कि एक Sky Surveying Project है, उस प्रोजेक्ट के एक जो वाइटल जो इंस्ट्रूमेंट जो है उसको अभी डेवलप किया जा रहा है हाल ही में, तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है आज का ये जो डिस्कशन का जो टॉपिक जो है हमारे। आ, और ये जो टॉपिक जो है वो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है और जो भी आप competitive exams के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं उन सब के लिए भी बहुत ही फ़ायदेमंद होगा। तो इस वीडियो को जो है एंड तक ज़रूर देखिएगा और साथ ही साथ Like करना मत भूलिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन भी दबा दीजिएगा ताकि आपको अगला नोटिफिकेशन मिल सके। और ये जो प्रोजेक्ट जो है ये क्या है, इसके ज़रिए क्या किया जा सकता है और ये किस लिए इसको डेवलप किया जा रहा है, तो इन सभी के बारे में जो है इसका सिग्निफिकेंस क्या है, तो इन सभी के बारे में जो है हम डिटेल में आज के इस एनालिसिस की वीडियो में डिस्कस करेंगे। सो इस वीडियो को जो है एंड तक ज़रूर देखिएगा और साथ ही साथ Like करना मत भूलिएगा। तो चलिए आज का ये जो डिस्कशन है शुरू करते हैं। और उससे पहले अगर आप लोगों ने हमारा चैनल अभी तक Subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ Subscribe कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन पे दबा दीजिए ताकि आपको अगला नोटिफिकेशन मिल सके। तो चलिए आज का ये जो डिस्कशन है वो शुरू करते हैं। तो अभी हाल ही में जो है inter university centre for astronomy and astrophysics में जो है PASIPHAE जो कि एक प्रोजेक्ट जो है उसके एक जो वाइटल जो इंस्ट्रूमेंट यानी कि महत्वपूर्ण जो उपकरण जो है wide area linear optical polarimeter उसको डेवलप किया जा रहा है, विकसित किया जा रहा है। और polar area stellar imaging in polarisation high accuracy experiment यानी कि PASIPHAE परियोजना एक महत्वपूर्ण अंतर्राष्ट्रीय सहयोगी आकाश सर्वेक्षण परियोजना है ये। तो ये जो है खगोलीय पोलारिमेट्री क्या है, तो पोलारिमेट्री यानी कि प्रकाश के ध्रुवीकरण को जो है मापने की एक तकनीक है। मतलब जो कि एक जो लाइट्स की जो ध्रुवीकरण जो है उसको मापने की एक टेक्निक है ये, जो कि पोलारिमेट्री जो है। और ये एक महत्वपूर्ण शक्तिशाली जो कि उपकरण होता है यानी कि इंस्ट्रूमेंट होता है। ये बहुत ही पावरफुल और इम्पोर्टेंट एक मतलब जो कि एक जो इंस्ट्रूमेंट जो है वो होता है, जो कि खगोलविदों को खगोलीय निकायों जैसे कि धूमकेतु और आकाशगंगा आदि के बारे में ऐसी जानकारी प्राप्त करने में सक्षम कर, अ, मतलब बनाता है जिसे अन्य तकनीकों का उपयोग कर प्राप्त नहीं किया जा सकता है। ध्रुवीकरण प्रकाश का एक गुण है जो कि इस दिशा का प्रतिनिधित्व करता है जिससे कि प्रकाश तरंग दोलन करती है। तकरीबन दो दशक पूर्व एक भारतीय खगोल भौतिक विज्ञानी सुजान सेनगुप्ता ने जो है एक विचार प्रस्तुत किया कि एक जो मतलब क्लाउडी ब्राउन ड्वार्फ जो है उसके द्वारा उत्सर्जित प्रकाश या एक एक्स्ट्रा सोलर ग्रह से परावर्तित प्रकाश प्राय ध्रुवीकृत होगा।
Then अभी जानते हैं कि PASIPHAE ये जो सर्वेक्षण जो है वो क्या है, उसके बारे में थोड़ा सा जानते हैं। तो ये जो PASIPHAE सर्वे जो है ये एक ऑप्टो पोलामेट्रिक सॉरी पोलारीमेट्रिक सर्वेक्षण है, सर्वे है, जिसका लक्ष्य है लाखों सितारों के रैखिक ध्रुवीकरण को मापना। तो अभी जो कि लीनियर पोलराइजेशन जो है मिलियंस ऑफ स्टार्स से, मतलब हजारों जो तारे जो सितारे जो है, लाखों जो सितारे जो है उनसे जो लीनियर पोलराइजेशन जो है उसको मापना ही इसका मतलब लक्ष्य है। और अभी सर्वेक्षण में जो है उत्तरी और दक्षिणी आसमान को जो है एक साथ देखने के लिए दो हाईटेक ऑप्टिकल पोलीमीटर का उपयोग किया जाएगा। अभी ये जो मतलब सर्वेक्षण जो है, ये जो सर्वे जो है दक्षिणी गोलार्ध में सदरलैंड, दक्षिण अफ्रीका में दक्षिण अफ्रीकी खगोलीय वेधशाला और उत्तर में जो है ग्रीस के क्रीत में स्किनकास वेधशाला से समवर्ती रूप से आयोजित किया जाएगा। तो यह ये कहाँ कहाँ से मतलब इसको आयोजित किया जाएगा, ऑर्गेनाइज किया जाएगा, वो भी अभी ये मतलब यहाँ पे उल्लेख किया गया है हाल ही में। तो अभी ये जो है इन तारों की जो दूरी जो है जी ए आई ए उपग्रह के मापने से प्राप्त की जाएगी। तो जी ए आई ए जो है हमारे आकाशगंगा यानी कि मिल्की वे के त्रिआयामी मानचित्र के निर्माण संबंधी एक मिशन है। तो ये जो है एक मिशन है जो कि त्रिआयामी मानचित्र के निर्माण से संबंधी है, जिसके माध्यम से आकाशगंगा की संरचना, गठन और विकास की प्रक्रिया आदि को जानने में मदद मिलेगी। तो कि आकाशगंगा यानी कि जो गैलेक्सी जो है हमारी जो सोलर सिस्टम में, सौर जगत में जो गैलेक्सी का जो ये जो सिस्टम जो है, ये गैलेक्सी का मतलब कैसे ये मतलब उसकी संरचना कैसी हुई, गठन कैसी हुई है, इसको डेवलप कैसे मतलब ये कैसे हुआ है, उन सभी प्रक्रिया आदि के बारे में जो है जानने के लिए ये मदद, इससे मदद मिलेगी। और अभी ये जो प्रोजेक्ट जो है इसमें क्रीत विश्वविद्यालय जो कि ग्रीस में है, California Institute of Technology America, Inter University Centre for Astronomy and Astrophysics Bharat, दक्षिण अफ्रीकी खगोलीय वेधशाला और ओस्लो विश्वविद्यालय जो कि नॉर्वे के वैज्ञानिक जो है इसमें शामिल है। इन मतलब देशों के जो ये जो सेंटर्स जो है साइंस मतलब साइंस जो वहाँ के जो मतलब जैसे कि ये जो नाम जो लिया गया है तो इन सभी के जो साइंटिस्ट जो है इन वो सभी इसमें शामिल है। जबकि इसका जो संचालन जो है ग्रीस के इंस्टीट्यूट ऑफ एस्ट्रोफिजिक्स द्वारा किया जा रहा है। तो इसका संचालन किसके द्वारा किया जा रहा है? ग्रीस के जो इंस्टीट्यूट ऑफ एस्ट्रोफिजिक्स है उनके द्वारा किया जा रहा है। तो अभी ये जो प्रोजेक्ट जो है इसका कुछ मतलब महत्व भी है, जो कि सिग्निफिकेंस जो कहा जाता है वो भी है। तो वो क्या है थोड़ा सा उसके बारे में जानते हैं।
तो अभी इसका जो इम्पोर्टेंस जो है लगभग चौदह अरब साल पूर्व अपने जन्म के बाद से जो है ब्रह्मांड लगातार विस्तार कर रहा है, जो कि कॉस्मिक माइक्रोवेव बैकग्राउंड यानी कि सीएमबी विकिरण की उपस्थिति से सिद्ध हो चुका है। तो ये जो है अभी ये मतलब जो कि सीएमबी जो विकिरण जो है उसकी उपस्थिति से जो है ये मतलब प्रमाणित हो चुका है, ये प्रूफ हो चुका है कि लगभग जो है चौदह अरब साल पहले जो है अपने जन्म के बाद जन्म ब्रह्मांड जो है यानी कि यूनिवर्स जो है वो लगातार मतलब विस्तार कर रहा है, एक्सपेंड हो रहा है वो। और अभी ये जो है मिल्की वे जो कि आकाशगंगा में जो है क्लस्टर के रूप में बहुत सारे धूल के बादल मौजूद है और जब इन धूल के बादलों से जो है तारों का प्रकाश गुजरता है तो वो बिखर जाता है और ध्रुवीकृत हो जाता है। तो अभी ये जो है, ये जो मिल्की वे या आकाशगंगा जो है, जो कि गैलेक्सी जो है, उसमें जो है क्लस्टर के रूप में जो है बहुत सारे जो मतलब धूल जो है, धूल के जो बादल जो है वो मौजूद है और जब ये जो धूल जो बादलों से जो तारों का प्रकाश गुजरता है ये धूल के बादल, तो अभी वो जो है बिखर जाता है और उसके बाद जो क्या होता है ये ध्रुवीकृत हो जाता है। PASIPHAE पोलारीमेट्रिक मैप का जो उपयोग जो है मिल्की वे आकाशगंगा की चुंबकीय टोमोग्राफी के लिए किया जाएगा। तो अभी इसको किस लिए किया जाएगा, ताकि जो कि पॉलीमेट्रिक मैप का जो उपयोग जो है, ये जो PASIPHAE जो है उसका जो उपयोग जो है, उसका जो यूज है उसका भी मिल्की वे यानी कि आकाशगंगा की जो चुंबकीय टोमोग्राफी के लिए जो है उसके लिए इसको किया जाएगा। तो अभी जो है जिसका अर्थ है कि ये जो है हमारे आकाशगंगा की चुंबकीय क्षेत्र की त्रिआयामी संरचना और उसमें मौजूद धूल के कणों का पता लगाएगा। तो इसका अर्थ क्या है कि हमारी आकाशगंगा के गैलेक्सी के जो चुंबकीय जो क्षेत्र जो है, मैग्नीफाइंग जो एरियाज जो है, मैग्निफिकेंट जो एरियाज जो है, उनकी त्रिआयामी संरचना और उसमें मौजूद जो धूल जो है उसके कणों का पता लगाएगा। और ये मानचित्र जो है भविष्य के जो मतलब कॉस्मिक माइक्रोवेव बैकग्राउंड संबंधी जो बी मोड प्रयोगों के लिए जो है गुरुत्वाकर्षण तरंगों की खोज है तो अमूल्य जानकारी प्रदान करेगा। तो ये जो है इसके अलावा भी ये जो मतलब धूल जो है उसके कणों का पता लगाएगा तो वो तो अलग बात, उसके अलावा भी जो है इन फ्यूचर जो है अभी जो कि कॉस्मिक जो फ्यूचर की जो कॉस्मिक माइक्रोवेव बैकग्राउंड संबंधी जो बी मोड प्रयोग जो है उनके लिए जो है गुरुत्वाकर्षण जो तरंगे जो है उनकी खोज हेतु तो अमूल्य जानकारी प्रदान करेगा। Then उसके बाद जो है बी मोड प्रयोग का उपयोग कॉस्मिक इन्फ्लेशन के सिद्धांत का परीक्षण करने हेतु तो किया जाता है और इसके माध्यम से जो है कॉस्मिक माइक्रोवेव बैकग्राउंड यानी कि सीएमबी के जो ध्रुवीकरण का जो सटीक माप है उसके उसको करके प्रारंभिक जो ब्रह्मांड के इन्फ्लेशन मॉडल है उसके बीच अंतर किया जा सकता है। ठीक है, तो कॉस्मिक इन्फ्लेशन के सिद्धांत के अनुसार जो है बिग बैंग के बाद प्रारंभिक ब्रह्मांड एक सेकंड के एक अंश के भीतर जो है काफी तीव्रता से विस्तारित हुआ है।
तो अभी इस ये जो मतलब कॉस्मिक इन्फ्लेशन का जो ये जो सिद्धांत जो है उसके अनुसार जो क्या होता है कि बिग बैंग के जो बाद जो है प्रारंभिक ब्रह्मांड जो है एक सेकंड के एक अंश के भीतर ही जो है काफ़ी तीव्रता से, काफ़ी मतलब तेज़ी से जो है ये एक्सपांड हुआ है। और प्रारंभिक ब्रह्मांड के अध्ययन के अलावा यह सर्वेक्षण खगोल भौतिकी से संबंधित जो विभिन्न जो क्षेत्रों जैसे कि उच्च ऊर्जा खगोल भौतिकी और तारकीय खगोल भौतिकी आदि में भी महत्वपूर्ण बढ़त ये प्रदान करेगा। अभी wide area linear optical polarimeter क्या है, यानी कि WALOP जो कि WALOP इसको इन शॉर्ट कहा जाता है। तो साल 2012 से सत्रह के दौरान जो है, मतलब 2012 टू 2017 के दौरान जो है रोबोपॉल प्रयोग सर्वेक्षण की सफलता के बाद जो है इसकी योजना बनाई गई थी। Then wide area linear optical polarimeter और इसका पूर्ववर्ती जो रोबोपॉल दोनों ही को जो है अभी फोटोमेट्री सिद्धांत यानी कि आकाशीय पिंडों की चमक का मापन साझा करते हैं। किंतु रोबोपॉल जो है उसके विपरीत WALOP यानी कि WALOP उत्तरी और दक्षिणी दोनों ध्रुवों में जो है समवर्ती रूप से मौजूद सैकड़ों सितारों का एक साथ देखने में सक्षम होगा, जबकि रोबोपॉल जो है आकाश में काफी छोटा क्षेत्र कवर करने में सक्षम था। अब इसकी कार्यविधि मतलब इसका आ, काम करने का जो तरीका जो है वो कैसा है, तो wide area linear optical polarimeter जो है इस सिद्धांत के आधार पर काम करेगा कि किसी भी समय जो है अवलोकन के दौरान आकाश के एक हिस्से से जो प्राप्त डेटा जो है उसको चार अलग-अलग चैनलों में विभाजित किया जाएगा, यानी कि डिवाइड किया जा सकता है। और ये जो लाइट्स जो है उसके चार चैनलों से गुजरने के तरीके के जो आधार पर जो है तारे के ध्रुवीकरण संबंधी मूल्य प्राप्त किया जा सकता है। तो इसकी जो मूल्य जो है इससे संबंधित ध्रुवीकरण संबंधी जो मूल्य जो है इसको प्राप्त किया जाएगा। अभी इस प्रकार प्रत्येक तारे में जो है चार संगत चित्र होंगे जिस जिन्हें कि एक साथ प्रयोग किए जाने पर किसी तारे के वांछित ध्रुवीकरण मान की गणना की जा सकेगी। देन इसका जो अभी जो इन सभी का जो इंस्टॉलेशन जो है वो कैसे किया जाएगा, तो अभी क्रीट जो कि ग्रीस स्थित 1.3 मीटर स्किन कॉस ऑब्जर्वेटरी और साउथ अफ्रीकन एस्ट्रोनॉमिकल ऑब्जर्वेटरी के एक मीटर टेलीस्कोप पर जो है प्रत्येक में एक wide area linear optical polarimeter यानी कि WALOP स्थापित किया जाएगा। तो इसी तरह जो है इसको इंस्टॉल भी किया जाएगा, ठीक है। तो आज के वीडियो में इतना ही है। आशा करती हूँ कि ये जो वीडियो जो है आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद साबित होगा और ऐसे ही वीडियोस जो है हम फिर जो है कल भी इस तरह का एक जो वीडियो जो एक जो टॉपिक जो होंगे इंपॉर्टेंट टॉपिक जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट होगा, तो ऐसे टॉपिक के एनालिसिस के साथ फिर से आपके सामने प्रस्तुत होंगे। तब तक के लिए जो है हमारा जो वीडियो जो है उसको देखते रहिएगा, Like Share Subscribe करना मत भूलिएगा और वीडियो को जो है एंड तक ज़रूर देखिएगा और इसको Like करना प्लीज़ मत भूलिएगा। और ऐसे जो वीडियो जो है हमें बनाने के लिए बहुत ही रिसर्च की ज़रूरत होती है और बहुत ही परिश्रम करनी पड़ती है, तो आशा करती हूँ कि आप लोग जो है हमारे इस परिश्रम को सपोर्ट ज़रूर करेंगे।
और हमें जो है मोटिवेट ज़रूर करेंगे, क्योंकि आपका जो सपोर्ट है वो हमें बहुत ही मोटिवेट करता है हार्ड वर्क करने के लिए और ऐसे जो वीडियोस जो है बनाने के लिए। So please keep watching our videos और ऐसे ही देखते रहिएगा और कोई अगर सुझाव हो तो कमेंट करना प्लीज़ मत भूलिएगा। So please keep watching our videos, like, share and subscribe. Take care. जय हिंद।